और आज aar paar में दो बनाम दो की इस टक्कर में का मैं विश्लेषण जरूर करना चाहता हूं। राउंड एक, राउंड हो, राउंड एक होगा चीन पर, चीन पर टक्कर होगी। राउंड टू होगा महंगाई पर, जो महाभारत छिड़ी हुई है, पेट्रोल डीजल के बढ़ते हुए दामों को लेकर सरकार कब जागेगी, मौजूदा सरकार कब जागेगी, यह सवाल पूछा जाएगा मोदी सरकार से। राउंड तीन किसानों पर संग्राम, इस पर भी सवाल पूछा जाएगा कि किसानों का पूरा विवाद जो है अब वो कब समाप्त होगा। कांग्रेस की तरफ से मेरे साथ जुड़ेंगे रोहन गुप्ता, कांग्रेस के धाकड़ प्रवक्ता और उनके आईटी हेड। मेरे साथ जुड़ेंगे गौरव भाटिया, सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता। मेरे साथ जुड़ेंगे समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता प्रवक्ता Rajkumar Bhati जी। मेरे साथ एनडीए के अलायंस पार्टनर एलजेपी के ए के वाजपेयी जुड़ेंगे। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। दो बनाम दो की लड़ाई में तीन मेहमान आ चुके हैं, चौथे मेहमान कुछ देर में ज्वाइन करेंगे, लेकिन पहला राउंड, राउंड नंबर वन, चीन पर टक्कर। और राउंड नंबर एक की शुरुआत करता हूं मैं आपसे Rajkumar Bhati जी। पहला सवाल आपसे, बार बार आप लोग सवाल पूछते थे, आपसे मेरा तात्पर्य विपक्ष है, समूचे विपक्ष है कि इस समय विपक्ष को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्या आपको लगता है अमेरिकी एजेंसी, रूस की एजेंसी, अब तो चाइना भी मान रहा है, अब आप मान गए कि भारत के सैनिक वहां पे पराक्रम दिखा के आए थे, नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री को डरा हुआ कहना गलती थी?
अमीश जी, भारत की सेना विश्व की सर्वोत्तम सेना है, प्रोफेशनल सेना है, देशभक्त सेना है। भारत के हर नागरिक के अंदर कूट कूट कर देशभक्ति भरी हुई है। भारत की सेना भारत की सीमाओं की रक्षा करने में सक्षम है, बड़े से बड़े शत्रु को भी जवाब देने में सक्षम है। भारत की सेना के ऊपर या भारतीय सेना की उपलब्धियों के ऊपर कभी किसी को प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाहिए और हम नहीं लगाते हैं, हमारी पार्टी नहीं लगाती है।
पर लगाया गया पर राजकुमार जी, राज, राजकुमार जी सम्मान जी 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 जी।
बाकी विपक्ष का जवाब मैं मैं अमीश जी, मैं अमीश जी उसी पे आ रहा हूं जो आपने कहा, अमीश जी मैं उसी पे आ रहा हूं। हम ऐतराज तब करते हैं, प्रश्न तब उठाते हैं, ऐतराज तब करते हैं जब भारतीय जनता पार्टी इसे अपना कार्य बता के श्रेय लेना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी के लोग भारतीय सेना के कार्य को, अगर भारत के खिलाड़ी मेडल जीत के लाते हैं उसमें बीजेपी का क्या योगदान है? अगर भारत की सेना जो शत्रुओं को मुंहतोड़ जवाब देती है उसमें बीजेपी का क्या योगदान है? वो केवल ऐतराज तब होता है जब भारतीय जनता पार्टी के लोग बड़बोलापन करते हैं और फालतू की बातें करते हैं।
अच्छा, ये बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूं, लोकतंत्र में जवाबदेही, लोकतंत्र में जवाबदेही सरकार की होती है, सदन में सवाल सरकार से पूछे जाते हैं या फिर सेना से पूछे जाते हैं? इसका जवाब दीजिए आप पंद्रह सेकंड के अंदर।
मैं बहुत बहुत गंभीरता से, क्योंकि आपने बहुत गंभीर प्रश्न उठाया और हर एक आपके प्रश्न को गंभीरता से जवाब दूंगा, ईमानदारी से दूंगा, सत्यता के साथ दूंगा। भारतीय सेना से कभी सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए, अगर कोई पूछता है तो वो गलत है। सरकार को सदैव प्रश्नों के कटघरे में रहना चाहिए, तभी लोकतंत्र बचा रहेगा। और मैं एक बात और कह दूं अमीश जी, चीन के ऊपर समाजवादी, जो समाजवादियों की जो नीति है वो बहुत स्पष्ट और ठोस नीति हमेशा से रही है। और हमारे डॉक्टर लोहिया जी सन बासठ में भी कह रहे थे कि चीन पर विश्वास मत करिए।
लेकिन
जब, जब नेहरू जी चीन के साथ दोस्ती कर रहे थे
नहीं, बिल्कुल मुलायम सिंह यादव ने, मुझे ध्यान में आता है 2000 2002 के समय पर मेरा एक उनके साथ साक्षात्कार था 2002 2003 के अंदर, तब भी उन्होंने बोला था कि चीन नंबर एक दुश्मन है।
और आदरणीय, हाँ, मुझे एक सेंटेंस बोल लेना था खाली।
लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं जो महत्वपूर्ण है।
मैं, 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 जी, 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 जी।
Rajkumar Bhati, हुसैन दलवई कांग्रेस के नेता, राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी के नेता, ये सब लोग जो कह रहे थे, क्या आपको लगता है कि वो गलत था?
अमीश जी, विदेश नीति को लेकर, अर्थनीति को लेकर और खास तौर से चीन को लेकर हमने कभी कांग्रेस का समर्थन नहीं किया। हम कभी कांग्रेस के साथ नहीं रहे और हम कांग्रेस के प्रवक्ता नहीं है, कांग्रेस की सफाई हम नहीं देंगे। कांग्रेस ने भी गलतियां की और जो आपने कहा मैं वो सेंटेंस पूरा कर दूं, आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी हमेशा कहते रहे, सदैव कहते रहे कि हमारे चारों तरफ के देशों में हमारा सबसे बड़ा शत्रु और सबसे खतरनाक चीन है, चीन पर नजर रखिए। जब वो रक्षा मंत्री थे तब उन्होंने बहुत काम बॉर्डर पर किए और पाकिस्तान के बॉर्डर पर भी, चाइना के बॉर्डर पे भी। तो चीन को लेकर हम किसी गलतफहमी नहीं है, लेकिन जो गलतियां नेहरू जी कर रहे थे वही गलतियां माननीय मोदी जी भी कर रहे हैं।
ठीक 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 है गौरव भाटिया,
चीन के साथ मित्रता करना चाहते हैं, उनके साथ झूला झूलते हैं, उनकी कंपनियों से प्रायोजित करा रहे हैं आईपीएल को, उनकी कंपनियां भारत में चल रही हैं और दिखावा करते हैं।
ठीक है। नहीं, ये तो यहां तो चीन को ठोक दिया नरेंद्र मोदी ने। आ, आ, या आ, मैं रुख करता हूं गौरव भाटिया का। गौरव भाटिया, अब आपका वक्त है, दो बनाम दो की लड़ाई है। आ, मैं आपसे सीधा सवाल पूछता हूं, क्या आपको लगता है जिस तरह से लगातार चाइना को लेकर आपकी सरकार को, देश की सरकार को घेरा जा रहा था, खासतौर पर नरेंद्र मोदी पर पर्सनल अटैक हो रहे थे, क्या आपको लगता है पहले अमेरिका की एजेंसी, फिर रूस की एजेंसी, अब तो चाइना खुद कह रहा है कि हां हमारे भी लोग गलवान में मारे गए थे। रूस कहता है 45 मारे गए थे, अमेरिका कहता है 35 से ज्यादा मारे गए थे।